हेलो बच्चों क्या हाले आप सबका चली जो लोग भी चैनल पर नए होंगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें ताकि आपके दोस्तों तक भी अच्छी एच्छी वीडियो जो स्टेडिस रिलेटेस अब टाइम टी टाइम मिलती रहे बेल आकें दबाना चली-जो टाबस हमारे पास ग्रॉद और इन वर्मठी ड्रày मट्रिक्स कारतें ही हम लोग को सीखना ठीक है तो एंच्छीं में हम लोग और से पहले हम लोग परहेंगे कि एट्जिज में हम लोग को एक चीज होता है मत्रिक्स तो सब्सेंपहले जानते हैं मत्रकस का this से find out करते हैं तहां से देखिएगा एक मैट्रिक्स मैं लेता हूं इसमें अलफाबेट हैं A B C D E F G H I इसका अगर डिटर्मेंट निकाला को सिंपली स्कों डिटर्मेंट में लिख दीजएगा A B C D E F G H I इसको किस में लिख दीजए है अब इसको डिटर्मेंट को एक्सपेंड करना आपको मैंने प्रीवेस वीडियो में सिखाया जो लोग नहीं होंको प्रीवस वीडियो देख लिए बाखी यहाँ पर समझने कोशिच करिए समझाने कोशिच करता हूं A A लिखे तो उसका वर्टि लगाते हैं तो di minus fg plus c इसका आप छोड़ देंगा तो क्या मिल जागा dh minus eg ठीक है यह हमारा हो गया determinant of matrix ठीक है कुछ करते खास नहीं है बस क्या कर देते हैं लोग जो भी matrix दिया रहता है उसका हम लोग क्या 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 कर देते हैं और अब देखिए यहां पर दो टाइप के matrix आपको समझ में आगे अगर आप determinant of matrix निकलना सीख लिए तो अससे आपको दो टाइप of matrix निकलना आप लोग को पता चलेगा देखिए पहला टाइप हम लोग का पास होता है सिंगुलर मैट्रिक्स तो दूसरा क्या होगा क्या होगा दूसरा प्लूरल नहीं प्लूरल नहीं होगा भई क्या होगा नॉन सिंगुलर एक सिंगुलर होगा तो दूसरा क्या होगा नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स एक सिंगुलर मैट्रिक्स दूसरा नॉन सिंगुलर मैट्र होता है इसमें डितरमिनेंट ऑफिजों आता है वह जीरो आता है कि एक में डितरमिन्टैंटों रखिये perseverance 미protOD किया क्या होता है ठीक कि टीलर में डिए से आप नॉन जीरो याद रखिएगा और बाकी सिंगलर के लिए क्या हो जाएगा उस एक आप पोजिट डैट इस जीरो ठीक है यहाँ पॉस्टिव नेगटिव से कोई फरक पाड़ने वाला नहीं है जी नॉन जीरो का मतलब होता है क्या पॉस्टिव भी हो सकता है और निगे समझ गया है अगर आप तो आईए एड्ज्वाइंट ऑफ मैट्रिक्स रूखिए जाब ध्यांस देखिए सबसे पहले टू बाइटू का एक मैट्रिक्स लिए लिए तो आप फटाक से लिखिएगा एड्ज्वाइंट ऑफ इसका सिंबल है एडिज दोनों में से जो पसंद आप लिख सकते हैं कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है दो अच्छा लगे वो कर सकते हैं ठीक है इसमें करना क्या है प्रिंसिपल डाइगनल जो होता है यह प्रिंसिपल डाइगनल और इसी तरह मैं बताए इसका क्या नाम है कॉंजूगेट डाइगनल को आपस में इंटर क्या करते हैं क्या करते हैं इंटरचेंज मतलब कि डी लिख दिया है इंटरचेंज और जो नहीं हुता है उस में हमलग ते क्रिए ह्यों नहीं हमारे पास है टू बाई टू के लेक्ट्रिक फेस से समझ लीज़े अच्छा यहाँ पर एक को आप ब्रैकेट में डाल सकते हैं चाहे बीना ब्रैकेट का बिली सकते हैं च्छाइस आपके उपर जैसे आपका पसंदा वैसे आप कर सकते हैं और यह प्रिंसपल डागनलों इसको क्या करते हैं आप उसमें इंटर्चेंज और कॉन्जूगेट डागनलों के किसे मल्टिप्लाय करते हैं माइनस से मल्टिप्लाय करते हैं ठीक है यह चीज़ दिमाँ में बैठा रहा है आपके अब आते हैं आगे अब देखिए अब अगर माँ पास 3 by 3 का एक मैट्रिक्स दिया A, B, C, D, E, F, G, H, I 3 by 3 का एक मैट्रिक्स दिया इसका हमसे कहा क्या अन के लिए अब एजॉइंट आप एक निकाल के दिखाईए आपको ठीक है तो adjoint of निकालने का तरीका ध्यान से देखिएगा कुछ करतें नहीं है सारे element का cofactor निकालते है सारे element का क्या निकालते है cofactor ध्यान रखेगा मैंने word यूज किया cofactor क्या word यूज किया cofactor cofactor का मतलब क्या आगाई है with sine क्या उता है minor तोट मैंस आते हैं यही all एही की दिए करते हैं उससे को फैक्तर दोगे तेसरे में लिग कि मेरा हो जाता है पहला मतलब क्या निकालना है को फैक्टर्स ऑफ और ऐलिमेंट्स दूसरा इस्टेप क्या है पुट इट इंटो अ मैट्रिक्स तीसरा स्टेप क्या है टेक इट्स ट्रांस्पोज ठीक यह तीन स्टेप का काम है सारे एलिमेंट का को फैक्टर्स निकालना है उससे एक मैट्रिक्स जनेरेट करना उसका क्या लिए ट्रांस्पोज तो जो रिजल्ट होगा वह मेरा क्या हो जाएगा एट्जॉइंट ऑफ मैट्रिक्स चली अब तोटल इसमें कितने एलिमेंट अब से किसी हैं पुछा तो अब टोटल 9 element है तो आप 9 element का हर एक क्या निकलना पड़ेगा क्या निकलना पड़ेगा क्या पड़ेगा कोफेक्टर चलिए ध्यांसे करते जल्दी से देखिए भई यह आप है अब ठोड़ा मैट्रिक्स बढ़ा से बना लिजे हर एक दूसरे element का लिखेंगे तो कितना लिखेंगे, minus sign के साथ, क्याएगा, dfgi, तीसरे element का लिखेंगे तो कितना आएगा, d e g h, देखिएगा, ठीक है, या इसको close कर लिजे, ठीक है, फिर दूसरे element लिखेंगे तो क्या लगाएगा पहले, minus, उसका authentic vertical line शोड़ेंगे तो क्या h i, फिर यहाँ लगेगा क्या, a c g i, फिर यहाँ पर क्या लगेगा, minus, फिर क्या आएगा, a b g h, फिर यहाँ पर क्या आएगा, आपका, b c e f, फिर आएगा यहाँ पर, minus, फिर क्या हो जाएगा, a c d f, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका last element, a b d e, देखिए, यह तो अध्यान से देखिएगा काजो की बर्फी आप लोगों को बड़ी पसंद होगी तो काजो की बर्फी बनाने वाले जो element है वही element क्या होता है निगेटिव होते है ठीक है तो इसे आपको पॉस्टिर निगेटिव का कभी को फेक्टर निकलता फिर मैट्रिक्स फार्म करता फिर टांस्पोस लेता टाइम टेकिंग था लेकिन एक ही में सब कुछ कर दिया को फेक्टर भी सारे element को each and every element को में क्या करेंगे expand करेंगे जो हैगा हुई मेरा answer हो जागा देखिएगा ध्यान से जब expand करेंगे आप तो क्या बनेगा देखिएगा पहले वाला एगा EI- FH दूसरा ला element कितना आएगा DI- FG और तीसरा element कितना आएगा आपका DH-EG ठीक है तो इसी तर आपके सारे element आ जाएंगे 9 के 9 element उसका क्या लिए ना मनों को transpose देना है चलिए अब इसका हम transpose लेके और निकाल के आपको दिखाते हैं जल्दी से देखिए देहां से आप सारे element का जैसे ही आप expand करेंगे पहला element expand किया मिलेगा EI- FH फिर माइनस फिर क्या मिलेगा DI- FG फिर तीसरा मिलेगा क्या DH-EG फिर यहां माइनस लग जागा पहला ही BI-CH फिर AI-CG फिर माइनस आइन के साथ AH-BG फिर यहां जागा क्या FB-CE फिर माइनस AF-CD फिर AE-BD अब इसी का क्या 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 नाम लोगो transpose लेना है क्याले नाम लोगो transpose देखी एक step हो गया हमने कर लिया आप हमको क्याले ना इसका transpose लेना अच्छा आप लोगे दिमाग में अगर यह आ रहा हो कि हम इस step को skip करके हम यहां पहुंच सकते हैं तो आप यह कर सकते हैं कोई मना ही नहीं नहीं ठीक है यह step कोई नेसेसरी पार्ट नहीं है दिखाना का ठीक है अगर आप चाहते हैं कि भाई हम इससे इसके जगा हम डाइट इसका transpose ही करके लिख लिख दे एक step इसको लिखने बाद वह भी कर सकते हैं कोई दिखकत की बात नहीं आप दोनों कर सकते हैं फिलहाल हम लोग देख रहे हैं कि अभी हम लोग स्टार्टिंग फेस में है लगनिंग फेसमें तो इसलिए सारी steps को ध्यां से देखना पड़े कर ठीक है अभी सारे matrix element का कहले ना हम लोगों ट्रांस्पो लाइन बना रहेते हैं क्या बन जागे हाँ पर EI-FH-DI-FG फिर DH-EG फिर माइनस BI-CH AI-CG फिर माइनस AH-BG फिर FB-CE फिर माइनस AF-CD फिर AE-BD यह हो गया मेरा answer यही मेरा add joint of यह हो गया add joint of यह निकलना इतना बड़ा task हमारे लिए है ठीक है तो 2x2 के लिए आपको मैंने tricks क्या दिया 2x2 के लिए trick क्या था मेरे पर जो हमारे पास principle element होते है उसको क्या करते है आपस में interchange कर देते हैं और कॉंचों के एक matrix form करते हैं और दीस से स्टेप में निकलते हैं हम लोग ट्रांस्पोस निकलते हैं जो answer आता हो that is the add joint of matrix ठीक है चलिए अब आते हैं कुछ आगे देखते हैं इसके बारे में अब आप देख रहे हैं कि add joint of matrix निकलना बहुत बड़ा टफ टास्क ठीक है बहुत ही टफ टास्क हमारे लिए हो जाता है बहुत बड़े बड़े कोशन बन जाते हैं तो इससे बचने के लिए हम लोग को कुछ ट्रिक्स दिए गया है जैसे हम लोग से कोशन कभी कभी अराइस करता है पहला स्टेप देहान से देखेगा विद आउट कंप्यूटिंग कि एड्जॉइंट ओफ ए फाइंट ठीक है विद आउट कंप्यूटिंग एड्जॉइंट ओफ ए फाइंट नहां से देखेगा एड्जॉइंट ओफ हम लोग को कंप्यूट करने से मना कर रहा है एड्जॉइंट ओफ ए कंप्यूट करने से हमको क्या करना है मना कर रहा है लेकिन हमसे पूछ किया रह Adjoint of A का Determinant बताईए ठीक है चाहिए तो इसका ब्रैक्रम लिख लिख लिए थोड़ा ज्यादे क्लियर होगा कि क्या चीज़ हम निकालने वाले ठीक है तो यह तीन चीज़ हमसे जनली पूछ देता है कि Without Computing Adjoint of A Find Adjoint of A फिर हमसे पूछ देता कभी कभी क्या की Determinant Adjoint of A into Adjoint of A और A into Adjoint of A क्या होता है ठीक है तो यह चीज़ हम लोग से कभी कभी कोशन में पूछता है तो हम लोग को यह जाना जरूरी है कि Without Computing Adjoint of A कैसे हम यह सारे चीज़ों को पर सकते हैं ठीक है तो ध्यान से देखिएगा सारे कोशन से पे बेस्ट हम लोग कोशन एक ट्राइक करते चलते हैं और जल लिए फटाक-फटाक समझते चलते हैं देखिए जो पहला हम लोग को दिया हुआ है पहला दिया था क्या Adjoint of A का Determinate यह होता Determinate of A to the power n-1 where n is order of matrix अच्छा एक चीज़ आपको दिमाब बैट गया होगा कि जब भी हम लोग matrix का Adjoint निकालने हैं तो इसमाँ लोग Determinate निकालना है ध्यां से देखिए जब भी हम लोग matrix का Adjoint निकालना है जब भी हम क्या निकालना है अट्योउए निकालना है तो Adjoint निकालने के लिए हम लोग Determinate का क्या यूज कर रहे है的時候 use कर रहे है ध्यान दिया अब इस बात पर जब भी हम Adjoint निकालना है matrix ay dividő' में always of a square matrix ठीक है यानि कि यहाँ पर जो n का order होगा या तो वो 2 होगा या तो वो 3 होगा या तो 4 होगा सो 1 जैसे भी हो ठीक है अगर हम लोग का academic और advanced level तक की बात करें तो हम लोग का इतना में सारे problem solve हो जाता है है 2 3 & 4 के लिए ठीक है तो यह matrix का order होता है 2 by 2 के लिए स्रिफ 2 यूज करते हैं 3 by 3 के लिए स्रिफ 3 और 4 by 4 के लिए स्रिफ हम लोग 4 यूज करते है ठीक है अब देखिए अगर आप समझ भी कहा हो कि determinant of a का power क्या हो जागा n-1 हो जाता है ठीक है तो अब determinant of a का power n-1 हो गया तो अब देखिए कैसे solve करेंगे अपमाली चीए एक example लेते हैं हम लोग एक matrix A हमको दिया एक matrix A में बनाता हूं जल्दी से लिखा हुआ है 1 3-1 4 1 3-1 4 देखिए अब इसको expand करें फटक से कितना हो जागा यह 4 प्लस 3 यानिकी 7 यह आ गया इसका determinant matrix दिया था matrix का मैंने क्या निकाल दिया अगर बोर्ट में आप करने जाएंगे तो बोर्ट में करने के लिए पहले इसको डिटर्मेंट में रिखेंगे 1 3-1 4 फिर आगए 4 प्लस 3 यानिकी 7 यह डिटर्मेंट आप आगे अब एड्ज्वाइंट आफ एक का जो डिटर्मेंट होगा वह क्या होगा डिटर्मेंट एक पावर से डिटर्मेंट यानिक 7 का पावर एन मैनस 1 एन कितना भाई आपका 2-1 यानि कितना आगए यह 7 आगया ठीक है ओडर ऑफ मैट्रिस जीरो 10-73 तो अध्यान देजेगा इस मैट्रिक्स पर यह डिटर्मेंट जीकी यह प्रिंसपल डिटर्मेंट है ओपर के अंसर प्रिंसपल डिटर्मेंट निकालना होगा तो क्या हो जागा मैनस 24 का पावर एन मैनस 1 यानिकी 3-1 यानि कितना जागए 24 का पावर 2 यानिकी 576 यह आपका अंसर हो गया ठीक है तो इसको बास समझने में आपको कोई आपका परिशाएं नहीं होनी चाहिए डिटर्मेंट ओफ एक कंप्यूट अज्वाइन आफ एक कंप्यूट किया बीना डिटर्मेंट अफ एडज्वाइन अफ एक कैसे निकलते हैं यह topic हम लोगा clear हो गया ठीक है अब अगले पर आते हैं हम लोगा अगला क्या clear करना था कि without computing joint of a find a into a joint of a चली अब वह देखते हैं दूसरा लाहम लोग का चली अब अगले हम से पूछता है without computing joint of a find a into a joint of a ध्यान से देखिएगा दूसरा चीज्ज हमार जो है इससे हम लोगो निकलना होता है a into a joint of a कैसे निकलेगा यह हम लोगो सीखना है ठीक है तो a into a joint of a के लिए हम लोग एक matrix लेके चलते हैं ताकि आपको थोड़ा क्लियर हो जाया तो i n हमारा क्या हो सकता है या तो i2 होगा या तो i3 होगा हमारे academic लेवल पर या तो 2 by 2 हो सकता है या तो 3 by 3 हो सकता है चली आप एक example हम लोग इस पर लेते हैं फटक से देखा जाया है प्रूव है कि ने 1 2 3 4 one two three four चीक अब इसका क्या निकाल इंक हम लोग एंड जॉएंट of a और a इंतु एजॉएंट of a किसके एकुल है determinant a into i n इसका determinant a हमको निकालना पड़ेगा determinant a कितना है मेरा one, two, three, four कितना गई है 4-6 यानिकी-2 यानि-2 हो गया है यह क्या हो जागा 1001 फटाक से आप में लिप्लाइब करें क्या मिल जाएक आंसर कर दीजिए कॉंजिए टैनल को मैंन से मल्टिप्लाइब कर दीजिए यह देखे एड्जॉइंट आफ या इसका ए से मल्लिप्लिकेशन करना है यानिकी-2 एड्जॉइंट-फटाक से निकाल दीजिए आपनों एड्जॉइंट-फटाक कितना हो जगा 1234 और यहां कितना जगा 4-2-3-1 मल्टिप्लाइब करना आपको सिखा जा चुका है मल्टिप्लाइब करिए क्या जागा 4-6-2-2-12-12-6-4 ठीक है अब इसको थ्रा सिंप्लिफाइब करेंगा तो क्या अंसर देखिए आपको क्या मिल जागा-2-0-0-2 देखे दोनों सेम आ गया यानिकि यह वेडिफ करने को कहा तो आपको दोनों करना पड़ेगा अगर वेरिफिकेशन करने को नहीं कहा तो आप खाली एक पार्ट करके फटाक से सौल करके आंसर निकाल नेंगे ठीक है तो टू बाइटू के लिए मिना को समझा दी अब आई एक्जाम्पल लेते हैं 3x3 के लिए भी चली अब एक 3x3 के एक मैट्रिक्स हम लोग बनाते हैं जिसमें हम लोग चेक करते हैं कि 3x3 के लिए अपमारे पास वह वैलिड है कि नहीं है ठीक है हम लोग एक वेरिफाई करने को कहा है एक मैट्रिक्स ए दिया है माइनस 2 2-1 3 दूसरा दिया 425 तीसरा एलिमेंट हम लोग is O O Stand for Origin Origin वरट क्यों लिखते है क्योंकि यह क्या होता है नल मैट्रिक्स होता है ठीक है टो चैत्वी ते ही द्यान रखिएगा Capital O से रप्सक्राइब करते हैं ठीक है यह मैंने निकाला माइनस टू माइनस त्री फॉर टू फाइब जीरो फॉर माइनस वन देखें कितना आएगा माइनस तू लिखा होज़ेंटर वर्टिकल लाइन छोड़ा माइनस टू प्लस ट्वेंटी प्लस वन माइनस फॉर माइनस जीरो फ्लस ट्री सिक्स्टीन ठीक है अब देखिए माइनस ट्यू गों तो एटीन हो जाएगा यह एटीन दूजा कितना हो जाएगा यह तो अध्यान दीजागा कहीं कुछ गल्ती हो गई क्या देखिए माइनस लग गया तू माइनस टू माइनस ट्वेंटी छर्ले अभी आका कि करका देखिए 22 to the minus 44 minus 4 plus 48 minus 48 plus 48 that is 0 ठीक है यारे इंटेर्मेंट यह क्यों है लेकित नहीं आगे 0 अब सिंस हम जानते हैं क्या A into Adjoint of A जो होता है वो किसके कर लो होता है Determinant of A into I3 हो जाएका Determinant of A मेरा 0 आया है 0 that is O ठीक है तो थोड़ा Expansion में ध्यान दीजेगा कहीं माइनिस प्लस का कुछ गलती हो जाएक तो आंसार आने के चांसे कम हो जाते हैं ठीक है तो यह हमारा दूसा चीज होगे Determinant of A को Adjoint of A निकालने बीना हम लोग A into Adjoint of A कैसे भी जाल सकते हैं ठीक है आप तीसरा चीज था क्या इसी का Determinant निकालना थ्यान दीजेगा इसी का फिर यह को क्या निकालना है लिखेंगे चलते हैं तो Determinant of A लिखेंगे आप आप बनाएंगे 10001001001 ध्यान दीजेगा यह आपने बना लिया कि यह मैट्रिक्स हमारा बन गया ठीक है अब जैसे यह मैट्रिक्स आपने बनाया तो आप इसको अंतर में रिप्लाई करेंगे तो आपका क्या मिल जागा Determin n 000000 डिटर्मेंट ए धां धीजए यह आपका बन कर रहा है ठीक है अब इसी काम से क्या पूछ रहा है इस पार्ट का Determinant पूछ रहा है निकि एज्वाइंट आउफ टेग्टी अट्वाइंट आफ एका डिटर्मेंट बूचा ठीक है तो फिर सब इसको डिटर्मेंट लेटर्मेंटD अब जैसे आप डिटर्मेंट मेंटना और बागी सारी अलिमेंट क्या है लिए यानि कौसा मे Camp मैत्रिक्स हो गया, जैसा ही ट्रेस्ट क्या जयागा T.A into T.A और जो आइनसर है उसी का Q हो जा रहा है order N के ऊपर ही तो यह dependent कर रहा है power तो इसका मतलब इसका answer क्या होगा Determinant A का Power N जो भी Determinant है गाएगा उसका क्या जागा Power N हो जागा ठीक है Determinant A आप निकाल लिए उसी का Power क्या निकाल दीजिए N क्या है आपर? Order of Matrix है ठीक है तो यह verification के साथ आपको मैंने दिखा दी एक कैसे answer आता है अचली इस पर बेस्ट एक्जाम्पल एक लिए जाजल्दी से कि यह valid है या नहीं है देखिए एक matrix A हमको दिया है 2 by 2 ले चलते है 2, 1 7, 5 हमसे पूछा है A into Adjoint of A का Determinant बताएगा कितना होगा ठीक है? तो आफ अटाक से Determinant A निकाल लिए इसका कितना आगा यह? 10-7 that is 3 अब देखिए हम नहीं आको बताया A into Adjoint of A जो आएगा उसका जब Determinant हम लोगो निकालना होगा तो क्या हो जाएगा? Determinant A का Power N, N यानिके 2, 3 का Power 2 यानिका आणसर कितना आगया? 9 हो गया देखिए जहां से कुछ है नेकास इसमें क्या हो जागा आणसर? इसका 9 आजाएगा ठीक है? इसको समझने कोई परशानिया के पास नहीं होनी चाहिए अब 2 by 2 अगर आपके दिमाग में clear हो गया हो तो 3 by 3 पे भी एक example ले लेते हैं ताकि वो भी आपके दिमाग में clear रहे 3 by 3 के लिएक element ले लेते हैं थोड़ासा easy सा लेता हूँ मैं ताकि जल्दी से solve हो जाए 00A देखिए अब इसमें determinant आप निकालेंगे तो आपका आजागा कितना? A cube आजागा पता आपको क्यों सा matrix है यह ट्रेंगुलर मैट्रिक्स है ट्रेंगुलर मैट्रिक्स में आंसर क्या हो था? प्रिट आप दा प्रिंस्पल डिगनल ठीक है हमसे पूछा क्या है A into adjoint of A का determinant क्या हो जागा? determinant A का power 3 यानि कि A cube का power 3 that is A to the power 9 यह मेरा answer हो गया ठीक है? तो यह आप application के साथ adjoint of A का निकालने का तरीका होगा ठीक है अब adjoint of A अगर आपको दिवा में clear होगा तो अगला topic हमारा जो है inverse of matrix लेकिए वीडियो का length लंबा होने के विए समय इन्वर्स of matrix next lecture हम लोग discuss किया जाएगा आज आपका adjoint of A और उसको बीना compute किया जो टर्म्स हम लोगों निकालने को जन्दली बोर्ड में पुछा रहे तक वो हमने discuss किया इससे कुछ problem से solve किये बाकि आपके जो भी problem हो comment section में comment करके आप पूछ सकते हैं कि और आपके problem को जल्दी-जल्दी solve करने की कोशिश की जाएगी ठीक है तक आप लोग घर पर रही है safe रही है और गवर्मेंट की गाइडायन को follow करते रही है next topic ध्यान रहे हमारा क्या होगा inverse of matrix होगा यह चीछ ध्यान रखेंगा दिमाग में inverse हम लोग का next topic होगा inverse of matrix यह हमारा next topic होगा फिलिस बाब बाई सभी लोग को